हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से My Exam YouTube channel पर। तो आज की वीडियो में हम आपके Haryana police के जितने भी एग्ज़ाम हुए हैं पिछले पाँच सालों में, ठीक है, 2018 से लेकर अब तक के, ठीक है, जितने भी एग्ज़ाम हैं, छः सात एग्ज़ाम हैं जो अब तक हुए हैं Haryana police के, तो सारे के सारे क्वेश्चन हम देखेंगे एक ही वीडियो में। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा, तो आपको इससे पता लग जाएगा कि Haryana police के एग्ज़ाम में आपकी इंग्लिश कितने मार्क्स की आती है और आपको क्या-क्या सिलेबस करना है, ठीक है। तो पूरा सिलेबस ना करके आपको इस वीडियो से बेनिफिट ये होगा कि आपको पता लग जाएगा कि सिर्फ आपको किस टॉपिक पर फोकस करना है, ठीक है। तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और लाइक कीजिए। अगर आप pdf लेना चाहते हैं तो प्लीज़ Telegram चैनल को ज्वाइन कर लें, वहाँ पर आप किसी भी वीडियो की आप pdf लेना चाहते हैं या प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है आपके जितने भी हैं वहाँ पर आपको मिल जाएगी, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है आज का हमारा। तो आप देखेंगे इंग्लिश के जितने भी क्वेश्चन हैं सभी को हम डिटेल में स्टडी करेंगे, सारे के सारे जो भी रूल हैं आप, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है जैसे आपका इंग्लिश ग्रामर का है, ठीक है। Select the sentence which is grammatically wrong, ठीक है। तो रॉन्ग सेंटेंस बताना आपको कौन सा है, चार ऑप्शन दिए हैं आपको, तो इनमें से बताना है कौन सा जो सेंटेंस है आपका गलत है, ठीक है। तो फर्स्ट आप देखिए, he had gone to the pictures last night. तो आप सभी को पता है सिंपल टेंस का जब भी हम बात करते हैं टेंस की पास्ट, ठीक है, सेकंड फॉर्म, ठीक है, सेकंड फॉर्म की हम जब भी बात करेंगे तो टाइम के साथ आपका ये यूज़ होता है, ठीक है। जब भी हम टाइम की बात करेंगे तो आपका हमेशा और हमेशा सिंपल पास्ट यूज़ होता है, ठीक है। जैसे आप यहाँ पर देखेंगे लास्ट नाइट का यूज़ हुआ है, तो लास्ट, लास्ट नाइट के साथ यानी कि क्या है, यहाँ पर टाइम की बात की है, तो टाइम के साथ हमेशा हम क्या करेंगे, सिंपल पास्ट। लेकिन यहाँ पर क्या यूज़ किया गया है, past perfect, had plus third form. तो यहाँ पर आप हैड गोन को काट कर गोन की जो आपकी सेकंड फॉर्म होती है गो की, आप करेंगे he went. तो he went to the pictures last night, ठीक है। तो हमेशा आप ध्यान रखिए जब कभी भी टाइम की बात करेगा तो टाइम के साथ आप हमेशा सेकंड फॉर्म आप हमेशा यूज करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, वेंट, ठीक है। जैसे आप देखेंगे नेक्स्ट देखते हैं हम man, the man complain that this cycle has been stolen, ठीक है, ये आपका सेंटेंस ठीक है। I will come if you invite me, ठीक है। जब भी आप दो फ्यूचर की बात करेंगे तो दो फ्यूचर में आप जो पहला है यदि तुम इनवाइट करोगे तो मैं आऊँगा, ठीक है। तो फर्स्ट जो फ्यूचर है आपका उसके साथ हम यूज़ करते हैं वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, और जो सेकंड फ्यूचर होता है उसके साथ हम करते हैं will plus first form, ठीक है। यदि वो इनवाइट करेगा तो मैं आऊँगा, यानी कि पहले इनवाइट करेगा तो पहले इनवाइट करेगा तो फर्स्ट फॉर्म, उसके बाद वो जाएगा तो will plus first form, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। तो नेक्स्ट भी यही है आपका, he will certainly pass the test. तो फ्यूचर की बात करी है तो इसलिए will plus first form आपका यूज हुआ है। तो ये सारे के सारे रूल आपको ध्यान रखने हैं।
नेक्स्ट है आपको ग्रामेटिकल एरर बतानी है इसमें भी। तो आपका जो है फर्स्ट है I am writing here since morning. तो ये भी आप सभी को पता है, जब भी आप सिंस या फॉर यूज़ करते हैं तो आपका यूज़ होता है प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस, लेकिन यहाँ पर क्या यूज़ किया गया आपका प्रेजेंट कंटिन्यूअस। तो यहाँ पर आपका क्या यूज़ होगा, I have been, ठीक है, तो I have been, ठीक है, हैज़ have been के साथ आपकी वर्ब की first form plus I N G use होता है जब कभी भी आप सिंस और फोर का यूज़ करेंगे। तो आपको ये ध्यान रखना है, I have been waiting here since morning, ठीक है। अब आप देखिए, अभी मैंने आपको बताया लास्ट मार्च, तो इसमें भी आप देखिए लास्ट मार्च यानी कि टाइम आपका यूज़ हुआ है, तो यहाँ पर उसने क्या यूज़ किया है, सेकेंड फॉर्म, जो आपका ठीक है, ठीक है। नेक्स्ट है take care that you are not cheat, तो आपको ये ध्यान रखना है कि आपको चीट ना किया जाए, ठीक है। तो टेक केयर that कि किसका ध्यान रखो कि you are not cheat, तो आपका ये पैसिव फॉर्म है, ठीक है, is M R. फिर उसके बाद आप देखिए third form you are not cheat, यानी कि आपको कोई धोखा ना दे। तो ये सारे के सारे रूल आपको याद रखने हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं fill in the blanks with appropriate preposition. यहाँ पर आपको प्रेपोजिशन फिल करनी है। फर्स्ट क्वेश्चन है you must be content that what you have, ठीक है। इसका कहने का मतलब क्या है, आपको उसके साथ संतुष्ट होना चाहिए जो आपके पास हो, ठीक है। तो आप उससे संतुष्ट रहिए जो आपके पास है। तो कंटेंट के साथ हमेशा हम क्या यूज़ करते हैं, विद का यूज़ करते हैं, कंटेंट विद, ठीक है। जो भी आपके पास है आप उससे संतुष्ट रहिए, ठीक है। तो कंटेंट के साथ आप क्या यूज़ करेंगे, विद का। नेक्स्ट है I hope to finish the work, I hope to finish the work dash new year day, यानी कि वो क्या कर रहा है, आशा कर रहा है कि न्यू ईयर तक वो अपना काम फिनिश कर ले, यानी कि आने वाले जो काम है दिन की वो बात कर रहा है। जब कभी भी आप आने वाले टाइम की बात करें तक, जिसमें आपको लगे तक कि मैं न्यू ईयर तक अपना काम फिनिश कर लूँ, ठीक है, मैं ये आशा करता हूँ, तो उसके साथ आप क्या यूज़ करेंगे, बाय का, ठीक है, कि I hope to finish the work by, ठीक है, बाय न्यू ईयर्स डे, तो यहाँ पर आप यूज़ करेंगे बाय का। नेक्स्ट है यूज़ द करेक्ट टैग, ठीक है, आपको टैग यूज़ करना है, क्वेश्चन टैग। तो क्वेश्चन टैग आप सभी को पता होगा, क्वेश्चन टैग हम कहाँ पर यूज़ करते हैं, अपोजिट में, ठीक है। जो भी आप पॉजिटिव सेंटेंस बोलते हैं तो आप क्वेश्चन टैग में नेगेटिव यूज़ करना होता है। यदि आपका सेंटेंस नेगेटिव है तो आप क्वेश्चन टैग में पॉजिटिव यूज़ करते हैं, यानी कि अपोजिट सेंटेंस आप यूज़ करते हैं क्वेश्चन टैग में। तो स्टडी करते हैं, let us go out tonight. तो आपसे पूछ रहा है कि क्या हमें आज बाहर चलना चाहिए, चलो बाहर चलते हैं आज रात, ठीक है। तो let us के साथ आप हमेशा जो भी क्वेश्चन टैग आपका यूज़ होगा तो आपका यूज़ होता है सेल, ठीक है। तो शैल we आपका पॉजिटिव सेंटेंस है कि आपको पूछ रहा है कि आप ये चलना चाहिए, शैल we क्या हम चलें। तो हमेशा और हमेशा आप ध्यान रखेंगे कि जब कभी भी आपका लेटेस्ट आपको सेंटेंस दिख जाए तो आप उसमें क्वेश्चन टैग यूज करेंगे शैल we, ठीक है। तो ये आपका रूल है, तो ये याद रखना ही रखना है आपको। नेक्स्ट है don't be late, ठीक है, कि लेट मत होना, don't be late ये नेगेटिव है, तो मैंने अभी बताया नेगेटिव के साथ आप कौन सा यूज़ करेंगे, पॉजिटिव। उसने बोला कि लेट मत होना, तो कई बच्चे इसको देखेंगे कि डोंट क्या है आपका नेगेटिव है और नेगेटिव के साथ आपका पॉजिटिव यूज़ होना है, तो do not का पॉजिटिव हो गया डू, ठीक है। लेकिन आप ये भी देखिए कि वो सेंस किस फॉर्म में यूज़ कर रहा है, ठीक है। Do you आपका बात करता है यानी कि प्रेजेंट की बात कर रहा है, लेकिन वो कर रहा है कि don't be late, कि आप लेट मत होना, यानी कि आने वाला जो टाइम है, फ्यूचर की बात चल रही है यहाँ पर, तो फ्यूचर के लिए हम यूज़ करते हैं विल का, ठीक है। Don't be late और इसका पॉजिटिव क्या होगा, will you, क्या तुम होगे, ठीक है। तो इस तरह से हम याद करते हैं इसको, ठीक है। तो इसमें आप कंफ्यूज मत होना कि डोंट का जो पॉजिटिव है do you होगा, लेकिन यहाँ पर आपको सेंस भी देखनी है कि आने वाली वो टाइम की बात कर रहा है, तो आने वाले टाइम की के लिए हम फ्यूचर के लिए हम यूज़ करते हैं विल का, तो यहाँ पर यूज़ होगा विल, ठीक है। अगर यहाँ पर होता do late, ठीक है, तो आप यूज़ करते हैं वोंट, ठीक है। तो वोंट क्या होता है आपका, will not की शॉर्ट फॉर्म है आपकी, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है, क्वेश्चन टैग में हमेशा अपोजिट आपका यूज होता है, नेगेटिव सेंटेंस है तो पॉजिटिव, पॉजिटिव सेंटेंस है तो क्वेश्चन टैग आपका हमेशा नेगेटिव। और कुछ आपको रूल है जो आपको साथ के साथ याद रखने हैं, जैसे लेटेस्ट के साथ हम क्या यूज करते हैं, सेल। आगे बात करते हैं, नेक्स्ट पेपर है आपका इंग्लिश लैंग्वेज का, fill in the blanks with correct form of verb, ठीक है। आपको करेक्ट फॉर्म ऑफ वर्ब बतानी है, यहाँ पर कौन सी होगी। What is that noise, ठीक है, कि आप ये आपकी कौन सी नॉइज है, what is dash, ठीक है, व्हाट के साथ आपको भरना है, यहाँ पर क्या होगा, what happen, तो अभी प्रेजेंट की बात कर रहा है, what is that noise की है कौन सी आवाज़ है और यहाँ पर क्या हो रहा है, तो यहाँ ने क्या कहना चाह रहा है वो, यहाँ पर क्या हो रहा है, ठीक है। तो इसके लिए आप क्या यूज करेंगे, what is happening, ठीक है। तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, ए आपका बिल्कुल ठीक होगा, what is happening, ठीक है। तो यहाँ पर आपका हो जाएगा ए ऑप्शन, ठीक है, what is that noise, what is happening, तो यहाँ पर क्या हो रहा है और ये किस चीज़ की आवाज़ है, ठीक है। नेक्स्ट है yesterday evening the phone dash three times while we were having dinner, ठीक है। तो अब आप खुद ही देखिए, येस्टरडे इवनिंग की बात हो रही है यहाँ पर। जब भी मैंने बताया था जब कभी भी टाइम की बात करेगा तो टाइम के साथ आपका सिंपल आप क्या यूज़ करेंगे, सेकंड फॉर्म। तो सेकंड फॉर्म आपकी कहाँ पर है, डी ऑप्शन में। रिंग की सेकंड फॉर्म क्या है, रैंग। तो yesterday evening the phone rang three times while we were having dinner, तो कल शाम को फ़ोन तीन बार बजा जब हम खाना खा रहे थे, ठीक है। तो आपको ये ध्यान रखना है जब कभी भी यहाँ पर टाइम की बात होगी तो टाइम के साथ हमेशा आप पास्ट में सेकंड फॉर्म का यूज़ करेंगे।
नेक्स्ट है fill in the blanks with appropriate preposition आपको फिलअप करनी है यहाँ पर। तो प्रेपोजिशन क्या होगी, I was shocked dash what I saw, ठीक है, I had been, I had never seen anything like it before, ठीक है, कि I was shocked what I saw, वो कह रहा है कि जो भी मैंने देखा मैं उस पर शॉक्ड था और इस तरह की चीज़ मैंने पहले कभी नहीं देखी है, ठीक है। तो शॉक्ड के साथ हमेशा हम क्या यूज़ करते हैं, एट का, आई वाज शॉक्ड एट, ठीक है। तो शॉक्ड के साथ हमको याद रखना है कि शॉक्ड के साथ हमेशा हम एट का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है I can't understand people who are cruel dash to animal, ठीक है। तो आपको यहाँ पर फिलअप करना है कि I can't understand people who are cruel dash animal, कि मैं उन आदमियों को नहीं समझ सकता जो जानवरों के प्रति क्या हो, क्रूर हो, निर्दय हो। तो क्रूअल के साथ हम हमेशा यूज़ करते हैं टू, ठीक है। तो I can't understand people who are cruel to animals, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है क्रूएल के साथ हम क्या यूज़ करते हैं, क्रूएल टू, ठीक है। कोई भी किसी के प्रति निर्दय हो तो उसको हम बोलते हैं क्रूएल टू, ठीक है। नेक्स्ट है select, select the part of speech of each underline following. तो आपको एक अंडरलाइन वर्ड है उसका पार्ट ऑफ स्पीच बताना है कि वो कौन सा पार्ट ऑफ स्पीच है आपका, ठीक है। सेंटेंस है, पढ़ते हैं, alas she is, alas, alas she is no more, ठीक है। यहाँ पर सोरो की बात हो रही है, तो इन आपने कभी भी देखा होगा जब भी हम सोरो की बात करते हैं, पेन की बात करते हैं, प्लेजर की बात करते हैं या सरप्राइज की बात करते हैं, तो हम किसका यूज़ करते हैं, एलास है तो आपका ये क्या है, इंटरजेक्शन है। तो इंटरजेक्शन का हम यूज़ करते हैं सरप्राइज, यानी कि कोई भी सरप्राइज हो, सोरो हो, पेन हो, आपका प्लेजर हो, उसको दिखाने के लिए हम क्या करते हैं, एलास, ठीक है। तो इंटरजेक्शन आपके कुछ वर्ड होते हैं, जैसे आपने पढ़ा होगा वाओ, ठीक है, एलास, ठीक है, ओ, तो ये इस तरह के जो वर्ड हैं आपको, जैसे ये आपको साइन लगा मिले तो ये सारे आपके क्या होते हैं, सभी के सभी इंटरजेक्शन होते हैं, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है। तो एलास आपका कौन सा पार्ट ऑफ स्पीच है, इंटरजेक्शन। नेक्स्ट है he treated it in a light hearted manner, ठीक है। तो ये आपका है लाइट हार्टेड जो वर्ड है, ये आपको बताना कौन सा पार्ट ऑफ स्पीच है। तो अब आप देखेंगे ही ट्रीटेड, ट्रीटेड आपका क्या है, आपकी सेकंड फॉर्म ऑफ वर्ब है ट्रीट की, ठीक है। तो ट्रीट क्या हो गया आपका, वर्ब हो गया। तो he treated it in a light hearted manner, कि उसने उसको कैसे ट्रीट किया, लाइट हार्टेड मैनर में ट्रीट किया, ठीक है। तो जो लाइट हार्टेड है ये किसकी बता रहा है आपको क्वालिटी, ये ट्रीट की बता रहा है, ठीक है, कि कैसे उसने ट्रीट किया उसको, यानी कि वर्ब की क्या बता रहा है, वो विशेषता बता रहा है। और वो कौन से वर्ड होते हैं आपकी जो वर्ब की विशेषता, विशेषता बताते हैं, वो आपके होते हैं एडवर्ब, ठीक है। Which tells the quality of verb, तो वो कौन से वर्ड होते हैं आपके, एडवर्ब्स होते हैं। तो आपको ये ध्यान रखना है। तो ये क्या है आपका, एडवर्ब होगा। सी ऑप्शन आपका बिल्कुल ठीक है यहाँ पर।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, इंग्लिश लैंग्वेज का fill in the blanks with appropriate, आपको ये फिलअप भरना है। Benny had finished cooking when the visitor dash. तो अब आपको इनमें से कोई एक फिलअप करना है कि बेनी ने क्या किया था, अपना जो कुकिंग है वो फिनिश कर ली थी जब विजिटर्स आए, ठीक है। तो आपको सिंपल सेंटेंस सभी को याद होगा, बिफोर जब कभी भी आप यूज़ करते हैं व्हेन है, ठीक है। तो व्हेन आपने देखा बेनी हैड फिनिश्ड, ठीक है, यहाँ पर क्या हुई है यूज़ सेकंड, यानी कि पास्ट की बात की है, तो पास्ट के साथ हम पास्ट ही यूज़ करते हैं, तो एंटरिंग तो हम सिंपल यूज़ करते नहीं है, ठीक है। तो पास्ट की बात हुई है तो एंटरिंग यानी कि जब जो विजिटर्स है वो एंटरिंग कर रहे थे, ठीक है, तो कर रहे थे तब फिनिश नहीं किया, तो कहना चाह रहा है जब विजिटर्स ने एंटर्ड किया यानी कि जब एंटर किया तो बेनी अपना खाना ख़त्म कर चुकी थी, ठीक है। तो यहाँ पर आपका सिंपल क्या होगा, सेकंड फॉर्म, ठीक है। तो आपने एक सेंटेंस पढ़ा होगा, the patient had died before the doctor came, यानी कि जो काम पहले हो चुका हो उसके साथ हम क्या करते हैं, हैड थर्ड फॉर्म का यूज करते हैं, ठीक है। और जो काम बाद में होता है उसके साथ हम क्या करते हैं, सिंपल सेकंड फॉर्म, ठीक है। यानी कि यहाँ पर पहले क्या हुआ है, खाना बनाना खत्म हो चुका है तो हैड थर्ड फॉर्म कर चुके हम, और बाद में विजिटर्स आए हैं तो उसके लिए हम सिंपल क्या करेंगे, सेकंड फॉर्म का यूज़ करेंगे। तो ये आपको ध्यान रखना है, जब भी दो काम पास्ट में फिनिश हो तो एक के साथ हैड थर्ड फॉर्म और दूसरे वाले के साथ हम क्या करेंगे, सेकंड फॉर्म। नेक्स्ट है आपका dash he dash two wickets before play was interrupted by the train. अभी अभी मैंने बताया आपको जो काम आपके पास्ट में हो दो, तो पहले वाले काम के साथ क्या होगा, हैड थर्ड फॉर्म, और बास्ट जो बाद में काम होगा उसके साथ क्या होगा, second form. The patient had died, यानी कि डॉक्टर के आने के पहले पेशेंट मर चुका था, यानी कि जो पेशेंट पहले मरा उसके साथ हमने क्या यूज़ किया, हैड डाइड, और बाद में डॉक्टर आया, डॉक्टर केम, यानी कि सेकंड फॉर्म। तो ये भी उसी सेंस में है, he had taken two wickets, ठीक है, यानी कि उसने पहले ही दो विकेट ले ली थी बारिश आने से पहले, ठीक है। अब ये आपका पैसिव फॉर्म है, तो सेकंड फॉर्म का पैसिव क्या होता है आपका, was were plus third form, ठीक है। तो ये आपका पैसिव में बना दिया, he had taken two wickets before play was interrupted by the rain. तो इस तरह से आप याद रखेंगे पास्ट के जो भी दो काम हैं तो कैसे आपको याद करना है रूल्स को, ठीक है। नेक्स्ट है complete the sentence selecting the correct option, ठीक है। अब आपको ऑप्शन करेक्ट करके यहाँ पे फिलअप करना है कि कौन सा आएगा आपके इसके आगे, ठीक है। यहाँ पर आपको दिया है as soon as the speech started, उसके बाद आपको सेंटेंस कंप्लीट करना है, चार ऑप्शन में से क्या होगा। जब आपको पता है एज सून एज है जो आप इसके साथ हम कभी भी कंजक्शन का यूज़ नहीं करते हैं, ठीक है। तो अब देखिए अब बाकी सेंटेंस से then का यूज़ हुआ है तो then का यूज़ हम नहीं करते हैं एज सून एज के साथ, then का यूज़ भी नहीं करते हैं और व्हेन का यूज़ भी नहीं करते हैं, ठीक है। तो तीन ऑप्शन आपके रॉन्ग हो गए, तो बचा कौन सा आपका बी ऑप्शन। तो कहना क्या चाह रहा है, as soon as the speech started, जैसे ही स्पीच भाषण स्टार्ट हुआ, the demonstrators rushed to the platform, ठीक है, प्लेटफॉर्म की तरफ क्या गए, वो भाग गए, ठीक है। तो आप देखेंगे एज सुन एज के साथ हम कभी भी किसी भी कंजक्शन का यूज़ नहीं करते हैं, तो तीन ऑप्शन आपके कर, रॉन्ग हो गए। तो सेकंड जो बचा वो आपका क्या होगा, सिंपल दा से स्टार्ट करेंगे। नेक्स्ट है वी आर सो लेट, ठीक है, वी आर सो लेट, आपके आगे यहाँ पर फिलअप करना है कि क्या आएगा, ठीक है। To catch the train, we are so late to catch the train, बिल्कुल गलत है। We are so late that we could catch the train, कि हम लेट हैं फिर भी ट्रेन को कैच कर सकते हैं, ये भी रॉन्ग है। कि हम इतने लेट हैं कि हम, कहना क्या चाह रहा है कि ट्रेन को हम पकड़ नहीं सकते, ठीक है। सी आप देखेंगे we are so late we could not catch the train, यहाँ पर वो क्या कर रहा है, पास्ट की बात हो गई यहाँ पर। अब आप देखेंगे वो अभी तो बात कर रहा है प्रेजेंट की, यहाँ पर उसने जो ऑप्शन दे दिया कुडंट का, यानी कि पास्ट का, तो ये भी आपका गलत होगा। तो we are so late that we can not catch the train, कि हम इतने लेट हैं कि हम ट्रेन को अब नहीं पकड़ सकते, ठीक है। तो can not आपका क्या दिखाता है, कैन आपकी कैपेबिलिटी दिखाता है, कैपेबिलिटी शो करता है, ठीक है। एक तो आप ये ध्यान रखेंगे, और हमेशा हम सो के साथ क्या यूज़ करते हैं, डेट का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो डेट कहाँ पर यूज़ हुआ है आपका, यहाँ पर यूज़ हुआ है, हुआ बी में भी है लेकिन यहाँ पर आपका पास्ट है, ठीक है। तो आप का जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो कौन सा होगा, डी, कि हम इतने लेट हैं कि अब हम ट्रेन को नहीं पकड़ सकते, ठीक है। नेक्स्ट है आपका इनडायरेक्ट स्पीच है, आपको बताना है नरेशन का। The master says have you seen the map, ठीक है। मास्टर ने क्या कहा, have you seen the map, कि जब कभी भी हम क्वेश्चन करते हैं किसी से, आप सभी को पता होगा, तो क्वेश्चन के लिए हम क्या करते हैं, इफ़ का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो मास्टर सेज, यहाँ पर आप देखेंगे फर्स्ट फॉर्म है, तो फर्स्ट फॉर्म होने के कारण अंदर वाला जो सेंटेंस है आपका चेंज नहीं होगा। और जब आप इसको हटाएंगे, क्वेश्चन इसको डबल कोमा को हटाएंगे, तो इसके स्थान पर आप किसका यूज़ करते हैं, येस नो वाले क्वेश्चन में इफ़ का। तो इफ़ जिसमें भी होगा वही आपका क्या होगा, आंसर होगा। अब आप देखिए फर्स्ट ऑप्शन में सेज को उसने सेड बना दिया, फर्स्ट फॉर्म को सेकंड फॉर्म में बना दिया, गलत होगा। यहाँ पर भी आस्क्ड आ गया, नहीं होएगा ये भी। जो नेक्स्ट है आपका सी ऑप्शन है द मास्टर इंक्वायर्स, ठीक है। मास्टर ने क्या किया, इंक्वायर्स किया if he has seen the map, ठीक है, क्या उसने मैप देखा है, ठीक है। तो ये आपका बिल्कुल ठीक होगा, ठीक है। अब आप देखेंगे सेज को उसने फर्स्ट फॉर्म में ही रखा है, तो सेज उसने क्या कर दिया, आस्क्ड किया है, यानी कि उससे जानकारी ली है कि क्या उसने देखा है। तो सेज उसने क्या किया है, इनक्वायर्स में बदल दिया, तो ठीक है, ये भी आपका फर्स्ट फॉर्म में ही है, ठीक है। अब आप डी ऑप्शन देखिए, the master inquires if he saw the map, यहाँ पर उसने क्या कर दिया, सेकंड फॉर्म में चेंज कर दिया, जो कि आपका रॉन्ग होगा, ठीक है। तो सिंपल आपको याद रखना है, यस नो क्वेश्चन होगा, वहाँ पर यस if आना चाहिए और इफ के साथ यहाँ पर फर्स्ट फॉर्म है तो फर्स्ट फॉर्म के साथ यहाँ पर सेकंड फॉर्म नहीं हो सकती, ठीक है, तो ये आपका गलत होगा। नेक्स्ट है he said be quiet and listen to my words, ठीक है। तो he said, तो सैड हमेशा आपका सैड ही में रहता है, सैड टू आपका टोल्ड में चेंज होता है, ठीक है। तो सैड को यहाँ पर सैड टू में चेंज कर दिया जो कि गलत होगा, सैड को टोल्ड में चेंज कर दिया जो कि गलत होगा बिल्कुल, ठीक है। तो अब नेक्स्ट पढ़ते हैं हम, he urged them to be quiet and listen to his word, जो आपका बिल्कुल ठीक होगा, ठीक है। तो सी ऑप्शन इसमें क्या होगा, राइट होगा, ठीक है। नेक्स्ट है आपका करेक्टली स्पेल्ड वर्ड बताना है आपको 86 में कि आपका जो करेक्ट फॉर्म ऑफ स्पेलिंग है कौन सी है गिवन में से। तो आप देखेंगे डेमोरेज, ठीक है, तो यहाँ पर आपकी कौन सी स्पेलिंग होगी राइट, तो चारों ऑप्शन में से आपकी स्पेलिंग होगी डेमोरेज, सेकंड बी ऑप्शन बिल्कुल ठीक होगा, डेमोरेज, ठीक है। तो डेमोरेज की स्पेलिंग आपकी क्या होगी आपको ध्यान रखना है, बी ऑप्शन। नेक्स्ट हम देखते हैं, अब आपको बताना है एंटोनिम ऑफ नेटिव, ठीक है। तो नेटिव का क्या होता है आपका स्वदेशी, ठीक है। नेटिव क्या होता है आपका स्वदेशी, यानी कि जो आपका अपना हो, पड़ोस का होता है, उसको हम क्या बोलते हैं, स्वदेशी, नेटिव। तो नेटिव का आपका अपोजिट क्या होगा यहाँ पर, तो आपका होगा एग्जोटिक, यानी कि जो स्ट्रेंज होता है, विदेशी जिसको हम बोलते हैं, ठीक है। तो एग्जोटिक क्या होगा आपका, विदेशी, ठीक है। नेटिव आपका स्वदेशी जो अपने देश का, और जो बाहर देश का जो हमारे लिए स्ट्रेंज होता है यानी कि विदेशी, फॉरेनर बोलते हैं जिसको, तो ये इसका एंटोनिम होगा। नेक्स्ट है he has been playing cricket, the tense of the verb in the above sentence. तो आपको टेंस बताना है कि कौन सा टेंस है इसमें, ही हैज़ बीन प्लेइंग, ठीक है। तो आप सभी को पता है has have, has have been, ठीक है, हैज़ have been verb की फर्स्ट फॉर्म और I N G, ये आपका कौन सा होता है, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस होता है, ठीक है। प्रेजेंट में हम क्या करते हैं, सिंपल वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, प्रेजेंट परफेक्ट में हम क्या करते हैं, हैज़ थर्ड फॉर्म, और प्रेजेंट कंटिन्यूअस में क्या करते हैं, इज एम आर वर्ब की first form plus I N G. तो चारों टेंस के बारे में आपको पता होना चाहिए। तो he has been playing cricket क्या होगा, वह सुबह से क्रिकेट खेल रहा है, तो परफेक्ट कंटिन्यूअस।
नेक्स्ट है आपका the thief ran fast on seeing the policeman, ठीक है। तो फास्ट जो है आपका कौन सा पार्ट ऑफ स्पीच है आपको बताना है फास्ट के बारे में, ठीक है। तो अभी हमने बात की थी, एक और क्वेश्चन देखा था, the theme, the thief ran, ठीक है। तो रैन क्या है आपका, एक वर्ब है, ठीक है। तो कैसे दौड़ा थीफ, बहुत तेजी से दौड़ा, यानी कि जो भी वर्ड्स वर्ब की विशेषता बताते हैं, क्वालिटी ऑफ वर्ब बताएं, वो उसको हम क्या बोलते हैं, एडवर्ब, ठीक है। तो फास्ट क्या होगा आपका यहाँ पर, एडवर्ब होगा, क्योंकि जो ये फास्ट वर्ड है रैन को क्या कर रहा है, क्वालिफाई कर रहा है, ठीक है, कि वो बहुत तेजी से दौड़ा। नेक्स्ट है in the below given sentence choose the part which contain error. तो एरर बतानी है आपको कौन से पार्ट में है। सुनील, इसको छोटा कर लेते हैं, Sunil is best student in our class at present, कि सुनील जो है सबसे अच्छा स्टूडेंट है हमारी क्लास में प्रेजेंट में, ठीक है, फिलहाल में। तो आप सभी को पता है सुपरलेटिव डिग्री के साथ हम हमेशा क्या यूज़ करते हैं, दी का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर क्या होगा, Sunil is the best student, ठीक है। तो बेस्ट के साथ हम क्या यूज़ करेंगे, द का यूज़ करेंगे यहाँ पर, ठीक है। नेक्स्ट है the driver together, the driver together with conductor and passengers were drowned. जो ड्राइवर था कंडक्टर और पैसेंजर के साथ क्या हो गया, वो डूब गया पानी में। तो जो ड्रोन होता है आपका, ये क्या होता है, पानी में कोई डूब जाए आदमी के लिए, यानी कि जो लिविंग थिंग्स है उनके लिए हम क्या यूज़ करते हैं, ड्रोन का, ठीक है। तो ड्राइवर के बारे में यहाँ पर बात की जा रही है, ठीक है। तो यहाँ पर देखेंगे आप ड्राइवर, और जो एडिशनल इन्फॉर्मेशन देने के लिए यूज़ करते हैं हम टुगेदर विद, ठीक है। तो यानी कि ड्राइवर जो है कंडक्टर और पैसेंजर के साथ क्या हो गया, ड्रोन हो गया। तो ड्राइवर के अकॉर्डिंग यहाँ पर क्या आना चाहिए था, सिंगुलर वर्ब आनी चाहिए। सिंगुलर वर्ब आपकी क्या होती है, वॉज, ठीक है। तो वर्ब की जगह यहाँ पर क्या होगा आपका, वॉज यूज होगा। तो डी पार्ट में आपकी क्या है, एरर है। नेक्स्ट है there were fill in the blanks भरना है आपको, there were dash viewers than expected, ठीक है। तो यहाँ पर जो व्यूअर्स थे, देखने वाले आए थे, जितनी हमने आशा की थी उससे कम आए हैं, ठीक है। यानी कि जब कभी भी हम काउंटेबल की बात करें जिसको हम गिन सकते हैं, ठीक है, यानी कि वो क्या कर रहा है, जितने हमने एक्सपेक्ट किए थे उससे क्या आए हैं, कम आए हैं, ठीक है। Fewer, there were fewer viewers than expected, ठीक है। यहाँ पर लेस नहीं यूज़ होगा, ठीक है, लेसर भी यूज़ नहीं होगा क्योंकि अनकाउंटेबल के साथ यूज़ करते हैं, ठीक है। और यहाँ पर क्या होगा, there were many viewers than expected, ठीक है। तो जो व्यूअर्स हैं यहाँ पर क्या होगा, कंपेरेबल कर रहा है कि जितनी हमने आशा की थी Then है यहाँ पर, इससे हमें चल रहा है कंपेरेबल, कंपेरेटिव डिग्री आएगी, ठीक है। तो then के साथ हम क्या यूज करते हैं, कंपेरेटिव डिग्री। तो इसलिए काउंटेबल में हम यूज करते हैं मैनी और फ्यूअर का, लेकिन then के आने के कारण यहाँ पर हम क्या यूज करेंगे, फ्यूअर, ठीक है, क्योंकि हम then के साथ क्या यूज करते हैं, कंपेरेटिव डिग्री का। तो फ्यू फ्यूअर, ठीक है, तो फ्यू की कंपेरेटिव डिग्री कौन सी होगी, फ्यूअर की, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, then आने के कारण यहाँ पर हम फ्यूअर का यूज करेंगे। नेक्स्ट है चूज the correct synonym बताना आपको लेक्सिकन। जो लेक्सिकन होता है आपका शब्दकोश होता है, यानी कि डिक्शनरी, ठीक है। तो सी ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल ठीक होगा, डिक्शनरी सिनोनिम होता है लेक्सिकन का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अब। यहाँ पर आपको फिल इन the blanks भरना है। She let her horse dash in the field, ठीक है। तो उसने क्या किया, अपने घोड़े को फील्ड में क्या छोड़ दिया, खुला छोड़ दिया, ठीक है। तो लेट के साथ हम हमेशा क्या यूज़ करते हैं, फर्स्ट फॉर्म यूज़ करते हैं। She let her horse loose, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर लूज वर्ड होगा, यानी कि जो फील्ड है, फील्ड में उसने क्या कर दिया, अपने हॉर्स को खुला छोड़ दिया। तो उसके लिए जो करेक्ट वर्ड होता है आपका लूज होता है, ठीक है। नेक्स्ट है some people regard the world as an, ठीक है, कुछ आदमी जो संसार है वर्ल्ड को कैसे रिगार्ड करते हैं, ठीक है, क्या समझते हैं, भ्रम समझते हैं, ठीक है, अनरियलिटी मानते हैं, ठीक है। तो उसके लिए जो वर्ड होता है आपका इमिटेशन, आपका नकल होता है, ठीक है। तो उसके लिए जो वर्ड होता है आपका इल्यूजन होता है, ठीक है, अनरियलिटी जिसको मानते हैं, भ्रम, ठीक है। तो यहाँ पर भ्रम के लिए जो वर्ड होगा आपका इल्यूजन होगा, ठीक है। Some people regard the world as an illusion, ठीक है। नेक्स्ट है आपका this is one of the error बतानी है आपको। This is one of the companies who has done well for the past two years, ठीक है। This is one of the, तो वन ऑफ the के बाद हम जो यूज़ करते हैं हमेशा नाउन या प्रोनाउन जो आपका आता है वो प्लूरल आता है, ठीक है। तो यहाँ पर कंपनीज आ गई, लेकिन उसके ठीक बाद, ठीक है, रिलेटिव जो प्रोनाउन यूज होता है वो किसके लिए होता है, जो भी उससे पहले वर्ड हो। तो हु से पहले जो आपका वर्ड है ये किसके लिए यूज हुआ है, कंपनीज के लिए। और कंपनी क्या है आपकी, प्लूरल है, तो प्लूरल के कारण यहाँ पर क्या आना चाहिए, तो प्लूरल ही आना चाहिए। तो हैज़ को छोड़कर यहाँ पर क्या आएगा, हैव, ठीक है, क्योंकि जो ये have use हुआ है ये कंपनीज के लिए यूज हुआ है, ठीक है। जब कभी भी आपका रिलेटिव प्रोनाउन है, रिलेटिव प्रोनाउन से पहले जो आपका वर्ड होगा उसके अकॉर्डिंग ही आपकी क्या आएगी, वर्ब आएगी। तो यहाँ पर क्या होगा, this is one of the companies who have done well for the past two years. तो आपको ये ध्यान रखना है, ठीक है।
नेक्स्ट है I can not sanction such a large sum without no permission, ठीक है। तो विदाउट के साथ हमेशा हम क्या यूज़ करते हैं, हमेशा एनी, ठीक है। कभी भी हम डबल नेगेटिव वर्ड यूज़ नहीं करते, विदाउट भी आपका नेगेटिव है और नो भी आपका नेगेटिव है, तो double negative, double comparative, double superlative ये वर्ड हम कभी भी यूज़ नहीं करते हैं। तो इसलिए यहाँ पर हमें क्या यूज़ करना पड़ेगा, विदाउट एनी परमिशन, ठीक है। तो नो हटाकर हमें यहाँ पर एनी का यूज़ करना पड़ेगा। नेक्स्ट है आपको विच वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है, तो अब बताना है the word और practice that has gone out of use, ठीक है। कोई भी जो वर्ड है जो अब यूज़ में नहीं होते, पुराने हो गए हैं, उसको हम क्या यूज़ बोलते हैं, आउटडेटेड, ठीक है। जो चीज़ें अब यूज़ में नहीं आती आउटडेटेड, या फिर इसकी जगह एक और वर्ड होता है आपका ऑब्सोलीट, ठीक है। दो वर्ड होते हैं आपके ऑब्सोलीट, ठीक है, ये ध्यान रखने आपको, <clears throat> आउटडेटेड या ऑब्सोलीट, ठीक है। जो पुराने हो चुके हैं, अब चलन में जो चीज़ें नहीं है उसको हम बोलते हैं आउटडेटेड या ऑब्सोलीट। नेक्स्ट है एस्टिमेशन ऑफ थिंग्स वर्थ, ठीक है, यानी कि भी किसी भी चीज़ की कीमत का पता लगाना उसको हम क्या बोलते हैं, अप्राइजल, ठीक है। किसी भी चीज़ की कीमत का पता पता लगाने को हम क्या कहते हैं, अप्राइजल। तो सी ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट होगा आपका। नेक्स्ट है एंटोनिम बताना आपको किसका, वर्चू का। तो वर्चू का जो एंटोनिम होगा आपका क्या होगा, वाइस, ठीक है। गुण दोष आप सभी ने पढ़ा होगा, गुण का अपोजिट क्या होता है, दोष, ठीक है। तो वर्चू गुण, वाइस दोष। नेक्स्ट है करेक्ट स्पेल्ट ऑफ वर्ड बताना आपको, डायरिया, ठीक है। लूज मोशन जो होता है आपका डायरिया बोलते हैं जिसको हम, ठीक है। तो इसकी जो करेक्ट फॉर्म ऑफ वर्ब है, वो करेक्ट स्पेलिंग है कौन सी है, ए जो है आपकी बिल्कुल स्पेलिंग बिल्कुल ठीक है, double R H O E A use करते हैं। जब कभी भी आपको रिया वर्ड दिखे तो आपको याद रखना है double R H O E A, तो ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा इसका। नेक्स्ट है choose the word which is most nearly the same meaning of the word, ठीक है, यानी कि सिनोनिम बताना है आपको कि कौन सा बिल्कुल इसका सेम है, ठीक है। तो कौन सा होगा, प्लेजर। तो प्लेजर का मतलब क्या होता है, खुशी, ठीक है। तो खुशी का सिनोनिम आपका क्या होगा, हैप्पीनेस, ठीक है। तो हैप्पीनेस क्या होता है आपका, खुशी होता है। यदि एंटोनिम पूछता तो क्या होता है आपका, ग्रीफ। तो ग्रीफ का मतलब क्या होता है, शोक, ठीक है। तो सिनोनिम क्या होगा आपका, हैप्पीनेस। नेक्स्ट है choose the word word opposite in the meaning, ठीक है। अपोजिट मीनिंग बताना है आपको मोडेस्टी का। तो मोडेस्टी क्या है आपका, विनम्र या नम्रता जिसको बोलते हैं हम, ठीक है, नम्रता, ठीक है। तो इसका अपोजिट क्या होगा आपका, एरोगेंस, घमंड जिसको बोलते हैं। लेकिन आप देखिए इसमें एसएससी ने एक दिक्कत कर रखी है, दो ऑप्शन दे रखे हैं जो बिल्कुल आपके करेक्ट हैं। यहाँ पर वैनिटी जो होता है आपका वो भी क्या होता है, घमंड होता है, ठीक है। तो मोडेस्टी के आपके दो एंटोनिम होंगे यहाँ पर, मोडेस्टी के वैनिटी और एरोगेंस। लेकिन ये डिपेंड करता है कि ऑब्जर्वर ने ये कौन सा ठीक माना होगा। मेरे हिसाब से आपके ये दोनों ठीक हैं, सबको एक मार्क्स यहाँ पर ज़रूर मिला होगा, ठीक है।
नेक्स्ट है perfect health depend on dash a few simple rules of health, ठीक है। फिल इन द ब्लैंक्स में आपको वर्ब भरनी है, इनमें से चारों में से कौन सी आएगी कि क्या बोला उसने, परफेक्ट जो हेल्थ है आपकी किस पे डिपेंड करती है, depends on dash of a few simple rules of health, यानी कि जो आपके ऑब्जर्वेंस है, यानी कि कुछ सिंपल रूल्स का पालन करना, ठीक है। तो परफेक्ट हेल्थ जो है आपकी किस पे डिपेंड करती है, कुछ सिंपल रूल्स को फॉलो करके, ठीक है। तो ऑब्जर्वेंस यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट होगा आपका, observance of few simple rules of health, ठीक है, ऑब्जर्वेंस आएगा यहाँ पर आपका। तो ये थे आपके जितने भी क्वेश्चन थे प्रीवियस, सभी कर लिए हमने हरियाणा Hssc के जितने भी आपके Haryana police के एग्जाम हुए हैं अब तक। इंग्लिश, तो यहाँ पर आपने देखा जो इंग्लिश है आपकी यहाँ पर छः से सात नंबर्स की पूछी जाती है, और छः से सात नंबर्स के लिए आपको जो जो टॉपिक करने हैं, एक तो आपको करना है ग्रामर, ठीक है, वन वर्ड, और आपको ध्यान देना फिल इन द ब्लैंक्स पर, ठीक है, खासकर सबसे ज़्यादा दो, यानी कि आपको वोकैब, अगर कुछ भी नहीं पढ़ के जाएंगे प्रीवियस ईयर की सारी वोकैब पढ़ जाओ आप, और फिल इन द ब्लैंक्स, और फिल इन द ब्लैंक्स के लिए आपको क्या करना है, प्रेपोजिशन बहुत अच्छे से करके जानी है और स्पेलिंग एरर, ठीक है, तो स्पेलिंग एरर और ग्रामर के रूल, ठीक है। तो ये चार चीज़ें सिर्फ रूल्स आप पढ़ के भी जाएंगे तब भी आप कर लेंगे सिर्फ, ठीक है। तो उसके लिए मैंने आपकी एक वीडियो भी डाल रखी है, वहाँ पर भी आप देख सकते हैं छः से सात कौन से आपको टॉपिक करने हैं। और Haryana police की अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो उसके लिए मैंने आपका फ्री कोर्स स्टार्ट कर रखा है, जहाँ पर मैंने हर एक सब्जेक्ट की आपकी अलग से प्लेलिस्ट बना रखी है, जहाँ पर आप देख सकते हैं जाकर। फिफ्टी से परसेंट ज़्यादा सिलेबस हम कवर कर चुके हैं। हिंदी आपकी अप्रोक्सीमेट सारी की सारी हमने कवर कर ली है जो हरियाणा Hssc में आती है, ठीक है। तो अगर आप हरियाणा Hssc की तैयारी करना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें ताकि जब कभी भी वीडियो आए तो आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो आज की वीडियो में इतना ही, और कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको वीडियो कैसी लगी। Thank you.